वो आपको घर पढ़ने के लिए कहा था, तो घर पे तो शायद ही किसी ने पढ़ा होगा। जिनने पढ़ा होगा वे महाभाग्यशाली हैं, और उन्हें कोटिशः धन्यवाद। लेकिन मेरी ही थोड़ी देरी से और आपको वो सुनने को मिल गया <laughs> हैं? तो ये अपराध भी निरपराध दशा जैसा ही है। <laughs> हैं? पूज्य गुरुदेव श्री का कोटेशन आपने सुना और उससे जितनी चर्चा अपन ने अभी तक की थी उसकी आपको पुष्टि ही हुई होगी कि हमारा उद्देश्य द्रव्य प्रतिक्रमण छुड़ाना नहीं है। वो तो भाई शास्त्रों में हमारे संतों के लिए आवश्यक चीज़ बताई है रोजाना करने के लिए। और वैसे तो होता ही है ना निश्चय भी, जब वे छठवें से सातवें में जाते हैं, सातवें से छठवें में आते हैं, तो जो जो सबसे पहले एक बार सातवें में गए तो वो तो हुआ प्रत्याख्यान। फिर वहाँ से गिरकर छठवें में आए, है ना, तो वो तो हो गया पतन, है ना। और फिर सातवें में गए, उसका नाम है प्रतिक्रमण। इसलिए प्रतिक्रमण गलती सुधारना हो गया ना। गलती वो मिथ्यात्व संबंधी भी हो सकती है और आचरण संबंधी भी हो सकती है। कमजोरी भी तो एक गलती ही है। गलती का मतलब रोंग ही नहीं। हम सत्य परम सत्य को जानते हों लेकिन उस परम सत्य में स्थिर रहने में असमर्थ हों और वहाँ से नीचे उतर जाएं, तो वो भी तो उसको भी तो हम गलती ही कहते हैं, चाहे वो वो कमजोरी के कारण हुई है, अज्ञान के कारण नहीं हुई। अब इस अपने शास्त्रों में आता है कि हर अंतर मुहूर्त में muniraj छठवें से सातवें में, छठवें से सतवें में आते हैं। ये असली धर्म समझना हो तो किसी व्यक्ति विशेष को ध्यान में न रखकर जो शास्त्रों में मुनि धर्म का स्वरूप वर्णन है उसको हम ध्यान में रखें कि छठवें सातवें गुणस्थान की भूमिका ऐसी ही है, कोई भी दोनों में से कोई भी गुणस्थान में ये जीव अंतर मुहूर्त से अधिक नहीं रहता, नहीं रह सकता वाली भाषा अच्छी नहीं है। हर बात में मजबूरी दिखती है, है ना।
सातवें से में नहीं नहीं रह सकना मजबूरी हो सकती है, लेकिन अब छठवें से सातवें में जाना तो मजबूरी नहीं है ना। तो ये उनकी सहज वृत्ति है और इसलिए हमेशा ही प्रतिक्रमण हो ही रहा ना। आप कहें तो अंतर्मुहूर्त में एक दफे होगा, अरे एक दफे नहीं, जब वे सातवें से छठवें में आएंगे और वे उसी समय से फिर वो सातवें में जाने के लिए पुरुषार्थ करेंगे, तब वे मुश्किल से अंतर्मुहूर्त में सातवें में पहुंच पाएंगे। तो वो उनका लौटना जहाँ से गिरे और ऊपर जहाँ से गए वो तो प्रति समय ही हो गया ना, तो वो तो निरंतर ही रहता है, उन्हें कहाँ फुर्सत है कि नहीं। जब जब छठवें में आए तब तो फुर्सत है। जरा आप विचार करें हम गंभीरता से। अब आप सोचो ये समय सार कैसे लिखे गए कि यदि वो नहीं पुरुषार्थ करते तो सातवें में नहीं पहुंचते, तो मुनि की भूमिका से गिरते हैं। अब उन्हें हर अंतर मुहूर्त में सातवें में जाना ही जाना है। अब उसके बीच में जो समय मिल जाए उसमें कोई एक आध गाथा बन गई तो बन गई और नहीं बनी तो नहीं बनी है। और फिर सातवें में जाना संभाल के कहाँ रखें है? आप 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 विचार उस उस परिस्थिति में गंभीरता से विचार करो हैं, समय कितना है। लेकिन वो तीन कसाय के अभाव रूप जो परिणति अंदर में विद्यमान है ना, उसमें ऊपर जाना और नीचे आना एक एकदम सहज ही है। ये हम अपने अपनी भूमिका से विचार करते हैं तो हमें पहाड़ दिखता है, हैं? और जैसे गुरुदेव फरमाते थे कि वो रुचि का जोर वो निरंतर काम करता रहता है, यहाँ गाथा भी लिखते रहते होंगे और रुचि का जोर का पुरुषार्थ भी अंदर में चलता रहता है। कहे बनारसी सहज का धंधा और वाद विवाद करे सो अंधा, खोजी जीवे और बादी मरे, ये सांची कहबत है। कि पहली क्लास वाला एम ए की किताबें पढ़ें तो उसे पहाड़ ही दिखेगा ना, एक एक अक्षर पढ़ना उसे कितना कठिन दिखाई देगा। लेकिन भाई एम ए में तेरे को चौदहवीं क्लास पास करके जाना है, तो तुम अभी समझ रहा, जितना अभी तुझे कठिनाई दिख रही है उसमें, वो बिल्कुल कठिनाई वठिनाई नहीं है। वो तेरी जो योग्यता है उसमें सहज ही वो आगे का पुरुषार्थ होगा। तो ये अपन ने मनोहर लाल जी वर्णी का भी पढ़ा था एक लाइन का कोटेशन, विकल्प रत रहना विषकुंभ है और स्वभाव रत रहना अमृत कुंभ है। क्लियर आ, आई ना बात, पूरी बात आ गई। अरे वर्णी जी ने कहा है इसलिए हमको स्वीकार है, ऐसे भी लाखों लोग इस जगत में होंगे। कदाचित आपके चित्त में ऐसी बात ना हो तो इतनी बात तो समझ में आनी चाहिए ना कि वर्णी जी की समझ में भी ये बात आ गई थी, है ना? है? और ये बात जिसकी समझ में आ जाए वो कोई कम भाग्यशाली है, वो हमारे लिए कम सम्मान नहीं है। आप विचार सोचो ऐसे, मतलब हम इस दृष्टि से ही विचार करें, क्यों साहब? और हमें कहने नहीं साहब बताओ, एक हमको एकमात्र एकमात्र ना मालूम एकमात्र का कितना मोह है, हैं? क्यों अभय जी? दस बीस हो जाए तो क्या तकलीफ है? वहां तो हमें ये तकलीफ होती है ना। भरत आता ना, सुसंवेद आत्म सरधानी और भरत क्षेत्र में बिरले प्राणी। और क्या है, कली काल में दुर्लभ पांच, ज्ञानार्णम में देखो बाँच। ये पंक्ति है महाकवि बुद्धजन के तत्वार्थ बोध की। वो तत्वार्थ बोध नाम का किताब का नाम ही नहीं सुना होगा। है, है? जब मैं गुरुदेव का परिचय हुआ ही हुआ था और अशोक नगर में मुझे प्रवचन करना पड़ता था, तो वहाँ पर ये जो है किताब प्रवचन में रखी थी। क्या किसका नाम क्या था? तत्वार्थ बोध। और वहाँ दो तरह की किताबें थी मंदिर में, एक में सैकड़ों गलतियाँ थीं और एक कुछ शुद्ध छपी थी।
तो एक वहाँ पंडित रामलाल जी करके थे, तो उनने मुझे संकट में डालने के लिए लाइब्रेरी की चाबी उनके पास रहती थी मंदिर की, तो वे सारी जो शुद्ध छपी थी वो किताबें उनने लाइब्रेरी में पैक कर दी। तो एक वो गलत छपी थी वो किताब उसमें रख दी और घर पे एक अपने रख ली, और उसे पढ़ के आते और मुझे जाके वो पढ़नी पड़ती क्या। तो उसमें तो बहुत गलत थी, तो उसका अर्थ करना बहुत कठिन था। यदि आप लोग भी आज पढ़ेंगे उसे तो आपको भी पसीना छूटेगा। तो मैंने एक किताब और यहाँ वहाँ से खोज के अपने घर ले गया और मैं दिन में बराबर उसकी स्टडी करता और पढ़ता, और जितनी गलतियाँ थीं उसने अपनी बुद्धि से भूतबली पुष्पदंत का काम किया, उसे सुधारता मैं अपने खुद, है? और सुधारता और फिर वहाँ जाके शुद्ध पढ़ता। तो वो पंडित जी को मेरी तरफ देखते थे, उनको बहुत आश्चर्य होता था। उनने जो मेरे को धर्म संकट में डालने के लिए काम किया था, उसी से उनके चित्त में मेरी महिमा बढ़ गई। उसी उसी की ये पंक्तियां हैं। अब फिर पढ़ता हूं। स्वसंवेद आत्म सरधानी। अब अर्थ सोचना, ये तो इस ये कोई गलत नहीं है मैं जो बोल रहा हूं। भरत क्षेत्र में बिरले प्राणी, पर कली काल में दुर्लभ पांच, ज्ञानार्णम में देखो बांच। कि स्वसंवेद आत्म सरधानी माने सम्यक दृष्टि, आत्म आत्मानुभवी सम्यक दृष्टि जीव भरत क्षेत्र में बहुत बिरले हैं, और कली काल में माने इस पंचम काल में तो मुश्किल से पांच होंगे बस। और तुम्हें मेरी बात पर भरोसा ना हो तो ज्ञान आर्णव को मैं बांच के देखो। जब मैंने मोक्ष मार्ग प्रकाशक का वो अंश नहीं पढ़ा था जिसमें उन्होंने इस बात का खुलासा किया है, टोडरमल जी को भी ये बात खटकी थी कि ये सही नहीं है, है ना, है ना, लिखा ना प्रश्नोत्तर। अब आप लोगों को जिनने स्वाध्याय किया होगा आ गया होगा, मोदी तुम्हें तो आ ही गया होगा। क्या लिखा बताओ? कोई बात नहीं, मन में ही सोचो, हैं। अल्प समय में ऐसा अर्थ उन्होंने किया है, कैसे किया, कहाँ किया। तो ये एक बात तो सिद्ध होती है ना कि बुद्धजन जी टोडरमल जी के पहले के थे, क्योंकि उनने ये तत्वार्थ बोध पढ़ा था।
है ना। टोडरमल जी ने तत्वार्थ बोध का स्वाध्याय किया था। अब समझ लो टोडरमल जी ने किया था तो अपने लिए भी स्वाध्याय करने योग्य है ना वो किताब। बुद्धजन जी तो बहुत आध्यात्मिक भजन है ना उनके, आप जानते हो कि साधारण महापुरुष तो थे नहीं।
छह डाले उनने पहले छह डाले।
एक छड़ाला उनका भी है, एक छड़ाला और है। ये जो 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 छड़ाला अपन पढ़ते हैं, ये दौलत राम जी ने उनके छड़ाला को देख करके उन्हें लिखने का भाव आया था। तो उन्होंने लिखा ना, लिख बुद्धजन की भाख, फिर बुद्धजन की भाषा देख करके मैं लिखता हूँ, है ना, ठीक है। तो वो बुद्धजन, उनने वहाँ क्या गलती हुई मैं बता रहा हूँ आपको कि ज्ञानार्णव में जब मैंने देखा, क्योंकि मुझे तो मोक्ष में प्रकाश का तो पता नहीं था, उन्होंने लिखा था ज्ञानार्णव में बाँच के देखो। तो अब ज्ञानार्णव, अब वहाँ पेज श्लोक नंबर नहीं, पेज नंबर नहीं, पूरा ज्ञानार्णव पढ़ो। कितना कठिन काम था और आज तुमको कितनी सुविधा हो गई, इसकी कल्पना तुम करो। तो उसकी वजह से मैंने वो साहब ज्ञानार्णव पढ़ा, <laughs> फटाफट पढ़ा कि वो देख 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 करके और निकाल के वहाँ पहुँच गया। और वहाँ लिखा था कि दुई त्रि, दो तीन। अब आप भी समझे, दो और तीन पांच हो गए उनने। अब ये अनर्थ कैसे हो गया? दो और तीन ये तो अनिश्चय का वाचक है, यानी इसका मतलब हो सकता है बहुत कम, और बिरले तो ऊपर लिखा ही है, माने उन्होंने कोई गिनती नहीं दी, उन्हें बहुत कम होंगे, और बहुत कम तो एक लाख भी बहुत कम ही होते हैं ना अनंत जीवों में, है? और इनने वो दो और तीन जोड़ के पांच कर दिया, तो वो एक निश्चित संख्या हो गई है? तो फर्क पड़ गया ना एकदम। हमारे स्टडी से बोलते कि हम यदि वो लिखा है तो उस वहाँ तक पहुँचे, उसकी जड़ तक पहुँचे, और फिर वो अंतर हो तो उस अंतर का अंतर एक हल्के खोल करके देखें। तो ये वहाँ तक पहुँच जाना सत्यवाद तक, ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है। और हर ज्ञानी धर्मात्मा का ऐसे जीवों का भी अभिनंदन है, अभिनंदनीय है। कोई अभिनंदन पत्र उन्हें देना चाहिए ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं, उनके चित्त में उनकी महिमा आना चाहिए ना। बहनी जी भी साधारण आदमी तो थे नहीं। विकल्प रह, रहना विषकुंभ है और स्वभावगत रहना अमृत कुंभ है। उन्होंने इस सारी भाषा को अपनी स्वयं की भाषा दी, उन्हें यहाँ पचाया, फिर अपनी भाषा में बोला, वो उनकी शास्त्रीय भाषा में उसमें नहीं बोला जितने अपन पढ़ रहे हैं ना।
अब ये तो आप अपन तो सब पढ़ चुके हैं, ये कहाँ तक पहुँच गए थे अपन? अभी कलश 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 ही आ गया, बहुत हो गया ये, और कलशों में भी अभी इसकी घुट घुटाई होने वाली है, इसलिए अब अपन एक सौ अट्ठासी माँ कलश पढ़ें। हाँ बोलो भाई, पढ़ो।
ततो हता प्रमादिनो गता सुखासीनता प्रलीनं चापलमुन्मुलितामालम्बनम् आत्मन्येवालानितं च चित्तमा संपूर्ण विज्ञान घनोपलब्धे। अरे मुक्ति मार्ग में चापल्य परमादि को है नहीं कोई जगह कोई और आलम्बन नहीं, बस इसलिए ही जब तलक आनंद घन निज आत्मा की प्राप्ति ना हो तब तलक तुम नित्य ध्याओ आत्मा, तुम
नित ध्याओ आत्मा। संस्कृत छंद में तीसरी पंक्ति के अंत में है ना, चित्त माँ संपूर्ण। क्यों? अभी अभय जी ने पढ़ा ना बहुत अच्छी तरह से, आपने सुना होगा, देखा? कौन सी क्लास में पढ़ते हो? कुछ महाविद्यालय में कोई पढ़े हो ना? नहीं पढ़े? कनिष्ठ में हो। तो चित्त माँ और क्या है संपूर्ण। ये चित्त माँ संपूर्ण नहीं है, ये चित्तम जल्दी करता है, ज्यादा बुद्धिमान मत बन, अभी चार साल और पढ़ना है। हैं? चित्तम आसंपूर्ण, आ मर्यादा के अर्थ में है, है ना? आप समझ हैं? ये तो ये कह रहा है कि इस जगत में दो बातों को तो कोई स्थान है नहीं। कौन कौन सी? प्रमाद को और चपलता को। क्या इन दो चीजों को जगत में कोई जगह नहीं है। देखो ना, देखो, अरे मुक्ति मार्ग में सापल्य अर परमाद को, माने दो चीज़ों का तो कोई जगह ही नहीं है। क्या आप अप्रमाद का अर्थ क्या किया इसमें? सुखासीनता, बस। अजगर करे न चाकरी और पंछी करे न काम, दास मलू का कह गए सबके दाता राम। मस्त पड़े रहना मस्त, हम तो मौज मस्ती आराम से रहते हैं। दो टाइम खाया, दो टाइम चाय पी और बस पड़े रहते हैं बस। गुरुदेव का टेप शुरू कर दिया और आराम से लेट गए। दो दो एक मिनट जब तक नींद नहीं आई तब तक सुन लिया। फिर एक घंटे तक गुरुदेव बोलते रहे और जब गुरुदेव का टेप बंद हुआ तब अपनी नींद उठती है, खत्म हो गया। <laughs> इसको बोल रहे हैं, इसका नाम प्रमाद है। और वो तो गुणस्थान है ना, वो तो अप्रमत्त गुणस्थान है जिसमें जाना है ना, चाहे वो प्रतिक्रमण हो और चाहे वो प्रत्याख्यान हो, साथ में गुणस्थान में जाना है ना, तो वहाँ अप्रमत्त गुणस्थान में प्रमाद को क्या स्थान हो सकता है, है? वो तो ये कहते हैं कि शुद्ध भाव में नहीं जाना ही प्रमाद है। संपूर्ण प्रकार का शुभ भाव और संपूर्ण प्रकार का अशुभ भाव सब प्रमाद है। और उसके पहले की जो सारी दौड़ धूप है ना, तुम एकदम उग्र पुरुषार्थ जैसे तुम मान के बैठे हो, ऐसा करो ऐसा करो, ये शुभ भाव, ये सब प्रमाद है, है ना। सुखासीनता माने जहाँ sukh है ही नहीं उसमें sukh का अनुभव करना ये सबसे बड़ा प्रमाद है। कहते हैं अब ये न चपलता हो प्रमाद को तो कोई जगह नहीं। अब वो क्या कहते हैं, जैसे ऐसे आलस पड़ रहा है ऐसे प्रमाद बोलते हैं, और खूब चंचल यहाँ वहाँ से दौड़ धूप करे तो उसे चापल्य बोलते हैं। तो वे कहते हैं दोनों ही प्रमाद ही के लक्षण हैं। एक muniraj aatma का ध्यान कर रहे हैं, वे अप्रमादी हैं, और जो उपदेश दे रहे हैं, समय साल लिख रहे हैं, वे सब प्रमादी हैं। बोलो हैं? अब उसको ये दो समझ लो तुम, प्रमाद और चपलता, अब दो ही चीजें हैं। तो तुम ये समय साल लिखने को चाहे प्रमाद में गिन लो, चाहे चपलता में गिन लो, चाहे दोनों ही में गिन लो। क्या क्या कह रहे हैं? ये चपलता है भाई साहब, यदि सो गए होते प्रमाद में तो, तो समयसार नहीं लिखा जाता है। वो कहते हैं देखो अभी और, और जगत में जब इनको तो कोई जगह ही नहीं है, तो बिल्कुल अत्यंत सावधान रहो, ऐसे अर्थ हो गया ना, ना प्रमाद हो ना चपलता हो। जिसको प्रमाद नहीं होता है वो दौड़ धूप करता है, दौड़ धूप भी नहीं है और आलस भी नहीं है, तो क्या करे वो? तो वो कहते हैं कि और कोई ठिकाना नहीं जगत में ऐसे जीव को, तो बस इसलिए ही जब तलक आनंद घन निज आत्मा की प्राप्ति ना हो, यहां लगाओ कोमा, तब तलक तुम्हें नित्य ध्यावो आत्मा। छंद के अनुरोध से जो कोमा फुल स्टॉप लगाए जाते हैं वो अलग होते हैं और अर्थ के अनुरोध से लगाए जाते हैं वो अलग होते हैं। इसलिए मैंने अपने छंदों में कहीं कोमा लगाया नहीं हो, फुल स्टॉप तो झकमार के लगाना ही पड़ता है जहाँ आ जाता है, है ना, कोमा नहीं लगाया। क्यों? कि वो उल्टे अर्थ समझने में बाधक बनते हैं। और जो छंद पढ़ता होगा वो कोमा लगाए बिना भी आसानी से अच्छी तरह पढ़ लेगा। देखो इसे पढ़ो ना, अरे मुक्ति मार्ग में चापल्य और प्रमाद को है नहीं कोई जगह और कोई आलम मन नहीं, बस इसलिए ही जब तलक आनंद घन निज आत्मा की प्राप्ति ना हो तब तलक तुम नित्य ध्याओ। आप गद्य में पढ़ लो चाहे पद्य में, ये गद्य जैसा पद्य है। गद्य जैसा पद्य माने जिसमें अन्वय नहीं लगाना पड़े, किसी शब्द को आगे पीछे नहीं करना पड़े, बस सीधा ही का सीधा। ये बहुत अच्छा माना जाता है। ये पांडे राजमल जी पंचाध्यायी के लेखक इसीलिए बहुत प्रसिद्ध हैं। उनका सारा पद्य ऐसा गद्य जैसा ही है। न्याय शास्त्र में पद्य लिखना बहुत कठिन है। यदि एवं चेत एवं स्यात्, एवं चेत एवं स्यात्, यदि ऐसा मानोगे तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा मानोगे तो ऐसा हो जाएगा। अब इसको कविता में कैसे लिखें? इसलिए कहते हैं न्याय शास्त्र का भार गद्य ही बर्दाश्त कर सकता है। वो तो समंत भद्र जैसे कोई महादिग्गज आचार्य हों और वे पद्य में लिख दें और कहीं स्खलन नहीं हो, ये तो बहुत गलत है। आपने महा समंत भद्र का न्याय शास्त्र तो सुना होगा, पढ़ा होगा, स्तोत्र शास्त्र जिसे अपन भक्ति कहते हैं, भक्ति काव्य। लेकिन उनका एक काव्य ऐसा भी है जो अलंकारों से भरा हुआ है। एक अक्षरी छंद, पूरा छंद, एक अक्षर में पूरा छंद।
और उसका बहुत बढ़िया अर्थ निकल रहा है, है? दो अक्षरी छंद, सारे अक्षर ह्रस्व ही ह्रस्व, कोई दीर्घ अक्षर नहीं, सारे दीर्घ ही दीर्घ, कोई ह्रस्व अक्षर नहीं। ऐसे बहुत हैं। और फलाना बद्ध, फला मुख्य बद्ध, फलाना बद्ध, एक इधर लेने जा रही, एक इधर जा रही, एक इधर, एक इधर, ऊपर से पढ़ो, नीचे से पढ़ो, उल्टा पढ़ो, सीधा पढ़ो, है ना, बारह बारह ऐसा है ना कोई वो मीरा, ये शब्द है, ऐसे, ऐसे हैं। कौन क्या नाम है उस किताब का? हाँ, स्तुति विद्या, ऐसी कोई किताब है उनकी जो भगवान की स्तुति लिखी है, लेकिन उसमें इतने छंद अलंकारों का प्रयोग किया गया है और बहुत बढ़िया अर्थ निकलता है। तब आपको मालूम पड़ेगा समंत भद्र की वोकैबुलरी, क्या बोलते हैं, शब्दावली, शब्द शब्द भंडार कितना समृद्ध था।
तो दिया ना मैं नमो नमो मगन जैन।
हाँ, वो टोडरमल जी ने एक लिख दिया, एक छंद लिख दिया तो क्या हो गया, उनके तो सैकड़ों छंद हैं ऐसे। नहीं, वो, वो भी महान है, नहीं कह रहा हूँ मैं है? लेकिन अभी जिसकी पूरी किताब लिख दी हो उसकी बात हो रही हो, उसमें एक छंद लिखने वालों को <laughs> कहाँ बैठा लें हम। टोडरमल तो गद्य के ही मास्टर थे, गद्य भी उनका है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन वो अच्छा। तो देखो, <clears throat> जब अचापल को और अन्य आलम्बन नहीं, अब क्या करोगे? तो आनंद घन जो परमात्मा है उसका ध्यान ध्याओ। अब ध्याओ, ये तो उपदेश की भाषा है, कहते ऐसे जीव उसका ध्यान करते हैं। कब तक करेंगे भैया? घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, कितना? यो चिंतन जमे थिर भाई जिन इंद्र ना। फिर आता रही है अनंतानंत काल यथा तथा सर्व अनंत काल तक बस। तो बहुत अपन को तो आध घंटा में ध्यान करते हैं तो कितना हो जाता है मुश्किल, और अनंत काल तक भी ध्यान करते हैं तो फिर कितना ध्यान, क्यों? अरे क्या ध्यान करते क्या है, ध्यान होता है। इसीलिए तो लिखा है कि सिद्धों के ध्यान नहीं होता, ऐसा भी लिखा है शास्त्र में कि निरंतर ध्यान होता है उसको ध्यान नहीं होता कहते हैं।
सही
है? उपयोग का aatma के केंद्रित होना है ना,
ध्यान
तो वो तो अनंत काल तक के लिए है ना। फिर क्यों लिखा के ध्यान नहीं होता? मैं आपसे पूछता हूँ क्यों लिखा के ध्यान नहीं होता सिद्धों के? इसलिए लिखा है हेमचंद जी कि ये जो है ना, एकत्व वितर्क नहीं होता, पृथकत्व वितर्क नहीं होता, सूक्ष्म क्रिया प्रतिपाती नहीं होती, विपरीत ज्ञानवर्ती, ये जो ध्यान की परिभाषाएं हैं ये परिभाषाएं उनके ध्यान पर घटित नहीं होती, इसलिए ये ध्यान उनके नहीं होते, इसलिए उनने कह दिया ध्यान नहीं होता। क्या क्या अपेक्षाएं होती देखो तो।
जी
प्रवचन सार में एक गाथा ही था एक सौ संतानवे, तो एक दिन किसको ध्याते, एक सौ अठारह गाथा में जवाब दिया, निरंतर शुद्ध aatma का अनुभव करते हैं, यही ध्यान।
हाँ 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 तो है ही है। उस, उस, नहीं भी लिखा उसको, उसको हाँ भी लिखा, तो समझ लेना उसमें घबराने की क्या बात है। यदि एक दफे अच्छी तरीके से नए चक्र पढ़ लो तो सारे संकट खड़े हो जाए, खत्म हो जाए हैं। लेकिन आत्मकल्याण तो समय सार पढ़ने से होगा, नए चक्र पढ़ने से तो होगा नहीं, कि बात तो सच्ची है, लेकिन समय सार समझ में नए चक्र पढ़ने से आएगा। नए चक्र काल ने लिखा ना, मान ली धवल ने, कि मैं kundkund आदि आचार्यों के ग्रंथों के का सार लेके ये नए चक्र बना रहा हूं, ऐसा लिखा
उत्तम च पवियांसारे, उत्तम च पवियांसारे दादा।
है, लिखा, हाँ लिखा शब्द है, वो संस्कृत शब्द बोल रहे हैं हेमचंद जी। तात्पर्य यह है, page number one nine one सबसे ऊपर, तात्पर्य यह है कि द्रव्य प्रक्रमण आदि को निश्चय से बंध का कारण बताकर उनका निषेध कर दिया गया है। अब वहां ये भी कह दिया कि हम निषेध नहीं कर रहे, और फिर यहाँ निष्कर्ष में लिख दिया कि निषेध कर दिया गया। माने हम निषेध नहीं कर रहे का अर्थ क्या है? ऐसा निषेध नहीं कर रहे कि तुम अपराध करते रहो और माफी नहीं मांगो। और निषेध कर दिया का मतलब ये है कि तुम शुद्धात्मा में चले जाओ तो ये तुम्हें रोजाना रोजाना माफी मांगने का जरूरत नहीं पड़े। क्यों? अपना अपने बोलते हैं ना शांति जी कि देखो मेरे पास द्वारा मत आना, कि साहब मैं तो अभी भी कहाँ आपके पास आया हूँ, ये शांति जी पकड़ के लाए हैं कि चलो दादा के पास है। क्यों? अनेकांत पकड़ के लाया है। अरे यही तो कह रहा हूं कि द्वारा किसी को तुम्हें पकड़ के लाने की जरूरत नहीं पड़े, इसका अर्थ है कि द्वारा मेरे पास मत आना।
है? क्यों, यही अर्थ है क्या नहीं है? हैं? ये थोड़ी कि खूब अपराध करते रहना और मेरे पास नहीं आना। ऐसे ही वो कहते हैं कि द्वारा हमको ऐसा नहीं करना पड़े। आचार्य देव कहते हैं कि जब तक संपूर्ण विज्ञानघन आत्मा की प्राप्ति ना हो तब तलक हमने चित्त को आत्मा रूपी स्तंभ से बांध रखा है, आत्मा रूपी खंबे से बांध दिया है। ऐसा लगता है ना, ये खंबा ये खड़ा है, किसी आदमी को पकड़ के उसे जकड़ के बांध दिया है, ऐसा हमको दिखता है, है? ये संस्कृत में ऐसा शब्द है, आलान स्तंभ, ऐसा कुछ है क्या नहीं? अरे ये तो रूपक है, कहीं कहीं कोई बांधा फांदा नहीं है, ये तो अनंत आजादी की बात है, है? इस प्रकार इस कलश में यही कहा गया है कि व्यवहार के विकल्पों में ना उलझो, जब तक आत्मा की प्राप्ति ना हो जावे तब तक अपने चित्त को क्रियाकांड में मत उलझाओ, प्रमादी ना बनो, संपूर्ण सामर्थ्य से आत्मा के सन्मुख ही सन्मुख रहो। ये निष्कर्ष है सब पूरा जितना अपन ने अभी तक पढ़ा। कहाँ से पढ़ा अपन ने अभी? वो गाथा शुरू हुई थी ना, जब जहाँ से वो अपराध की बाद में गाथा आई थी ना, वो उक्त कलश का स्वामी जी ये है। जब कल मैं लेट आऊं तो ये पढ़ लेना है? उक्त अन्य का पेज नंबर एक सौ बानवे। उक्त संपूर्ण कथन का आशय यह है कि आत्मार्थी को ना तो समस्त क्रियाकांड छोड़कर प्रमादी ही हो जाना चाहिए, है ना, और ना क्रियाकांड में ही उलझ कर रह जाना चाहिए, ना क्रियाकांड छोड़ना चाहिए। देखो, क्योंकि फिर वो प्रमादी हो जाएगा। अब क्या, ना पूजा करना, ना पाठ करना, ना भगवान के दर्शन करना, ना स्वाध्याय करना, ना पढ़ना, ना पढ़ाना, बस खत्म। क्यों? तो प्रमादी होना होगा ना ये सब छोड़ के। देखो, उक्त संपूर्ण कथन का आशय यह है कि आत्मार्थी को ना तो समस्त क्रियाकांड छोड़कर प्रमादी ही हो जाना चाहिए और ना क्रियाकांड में ही उलझ कर रह जाना चाहिए। यदि अपराध हुआ है तो प्रतिक्रमण क्रिया व तत्संबंधी स्वभाव को अमृत कुंभ जानकर उस अपराध का परिमार्जन करना चाहिए।
गलती हुई है तो माफी मांग लेना चाहिए, उसमें क्या दिक्कत है। किंतु शुभ क्रियाओं और शुभ विकल्पों में ही उलझकर उलझे रहकर इस बहुमूल्य मानव जीवन को यूं ही नहीं गंवा देना चाहिए। माने शुभ क्रियाओं और शुभ भाव में उलझना ये मनुष्य कीमती मनुष्य भव को गंवाना है।
जी
ये कमाई का काल नहीं है, गमाई का काल है। अब इनमें दो में थोड़ा अंतर है। वैसे आप अध्यात्म बहुत सुनते हैं तो आपको ख्याल में होगा, फिर भी मैं बताता हूँ तो अपने पुराने ज्ञान से मिलान कर लेना। दो बातें कह रहे बार बार, शुभ क्रिया और शुभ भाव। व्यवहार से जिन्हें धर्म कहा जाता है, शुभ क्रिया और शुभ भाव। अब शुभ क्रिया से तो ना पुण्य बनता है ना पाप बनता है, और शुभ भाव से पुण्य बनता है, पाप नहीं बनता। दोनों में अंतर समझ में आया कि नहीं? शुभ क्रिया का तो कुछ भी फल नहीं है, जीरो ही नहीं है। तुमने पचास किलो चावल इस थाली से इस थाली में, में ट्रांसफर कर दिए हों, मुंह से ओमरी बोल बोल के, तो कुछ भी पुण्य पाप बनने वाला नहीं है।
सही।
क्या ठीक है? ये बहुत कठोर सत्य है, हैं? और योग क्रिया जो देह की क्रिया है वो सब में, सब बिल्कुल बिल्कुल निरर्थक है, घबराना नहीं। और तुमको जो व्यायाम करना है ना, तो हेमचंद्र तुम उनके कमरे पर करते रहना, मेरा समय खराब मत करना मेरे पास आकर। क्या <laughs> उससे रंच मात्र भी बंध नहीं होता, क्योंकि वो परद्रव्य की क्रिया है, ये आप समझ लेना। और शुभ भाव क्योंकि आत्मा का परिणाम है, इसलिए उससे तो कुछ ना कुछ होगा अवश्य। तो बंद होगा तो पाप बंद तो कैसे होगा, पुण्य ही बंद होगा है? देखो कहा दोनों को है, लेकिन शुभ क्रिया को कहा निमित्त की अपेक्षा और शुभ भाव को कहा सहचारी की अपेक्षा, है ना। टोडरमल जी ने लिखा ना, मोक्ष मार्ग तो है नहीं, मोक्ष मार्ग का निमित्त या सहचारी है, उसे उपचार से मोक्ष मार्ग कहना वो व्यवहार मोक्ष मार्ग है। इन दोनों को ही हम सामायिक कहेंगे क्या? ऐसा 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 करके बैठोगे ना, रीढ़ की हड्डी सीधी करके आंखें बंद करके ऐसे एकदम, इसको भी सामायिक कहेंगे। और उस वक्त नवकार मंत्र जपोगे ना, उसको भी सामायिक कहेंगे।
अब आप समझ रहे हैं, हम दोनों को ही कहेंगे, लेकिन इसमें तुम पक्का समझ लेना कि बंध का अभाव तो होने ही वाला नहीं है। ये ये जरा कोमल शब्द हैं, क्यों मोदी, और कठोर शब्दों में कह दूं ना, क्या क्या कहा है, बोलो वाक्य बोलो।
शुभ क्रिया और शुभ भाव इनसे बंध का अभाव, शुभ क्रिया और शुभ भाव से बंध का अभाव होने वाला नहीं
हाँ दो हैं, हाँ बंद का ये तो जरा सीधा शब्द है, और उसमें रंच मात्र भी धर्म नहीं है।
नहीं है। कठोर
<laughs> ये इतना में तो उबल जाते हैं आदमी, हैं। ये तो समझ लो कि हमारे पुण्य के उदय से इनकी कसाई इतनी मंद है कि हम सुरक्षित हैं, हैं? समझ गए हैं? क्या कह रहे, शुभ क्रिया में तो <laughs> अब ना पुण्य है ना पाप है ना धर्म है, कुछ नहीं है, तो बिल्कुल निरर्थक है वो। और अब वो जो शुभ भाव हुआ उसमें पुण्य बनेगा, पाप नहीं बनेगा, पुण्य बनेगा। इसको लाभ मानते हो तो लाभ हो, और यदि इसको लाभ नहीं मानते हो, बंद है तो नुकसान है, ऐसी बात है। अब अभी इतना जिसका कुछ भी नहीं है पवन, तो इस इतनी जगह कैसे मिल गई इसकी? क्योंकि ये उसकी सहचारी है, वो शुभ भाव की सहचारी है। आप समझे ना, ये क्रिया उसके साथ बंधी हुई है, ये दोनों एक साथ ही होते हैं, हैं?
बराबर।
एक हम जब बचपन में थे, दादा को याद होगा, तो द्रव्य पूजा और भाव पूजा की बहुत चर्चा चलती थी। तो भाव पूजा के नाम पर पंडितों ने कुछ कुछ पूजने बनाई थी, और जो हम उस समय पढ़ते थे और हम उसे भाव पूजन समझ के पढ़ते थे। खासकर सिद्ध पूजन में थी द्रव्य पूजा और भाव पूजा। कैसे क्या थी भाव पूजा? निज मनो मनि भाजन धारया, ये पढ़ते थे। तो उसमें क्या है कि मेरा मन ही बर्तन है, उसी मन के ही बर्तन में मैंने भगवान की भक्ति रूपी भाव रूपी जल को धारण कर लिया, अब मैं उस जल से आपकी पूजन करता।
मैंने वो भाव पूजा करते ना, तो मैंने वो द्रव्य नहीं चढ़ाए और भाव ही भाव, तो उस, उस उसमें द्रव्य नहीं चढ़ाई जाती थी।
भावाष्टक
भावाष्टक पूजा को जो भावाष्ट अष्टक माने आठ छंद होते हैं ना, जल चंदन अक्षर इसलिए भावाष्टक और द्रव्याष्टक ऐसा छपा रहता था जिनवाणी में, इसलिए वो कह रहे हैं भावाष्टक पूजा और द्रव्याष्टक पूजा। फिर एक ग्रुप और आगे बढ़ा, उसके आगे का नहीं नहीं सुनो सुनो तुम जल्दी मत करो। वो कैसा ग्रुप था कि वो कहता है कि मैं हे भगवान तुम्हें पानी नहीं चढ़ाता। क्यों? कि पानी पवित्र कैसे हो सकता है, उसमें इतनी मछलियां घूमती हैं और कीड़े जीव जंतु घूमते हैं, वे उसी में लेटरिन करते हैं, उसी में बाथरूम करते हैं, अब वो पवित्र जल पवित्र कैसे हो सकता है? छंद याद है का दादा? तो बोलो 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 जोर से बोलो।
नीर नीर जो चढ़ावता है कच्चे मच्छे पिया, नीर जो चढ़ावता है कच्चे मच्छे पिया करे,
हाँ, नीर जो चढ़ाऊं ताए कच्छे मच्छे पिया करें,
फूल जो चढ़ावता है भंवरो सूंघ जाता,
भूल जो चढ़ाऊं ताए भोरा सूंघ जाते हैं।
पूरा सूंघ जाता।
ये सब पढ़े हमने उसमें खूब अच्छी तरह से। ऐसा नहीं है कि हमने सब कुछ किया नहीं है जी। ये नौ नौ सौ चूहे मार बिलाई तब को बैठी है। ये सब करके छोड़ा छोड़ा कहाँ है अभी। <laughs> मैंने इसका हमने हर एक चीज की बहुत डीप स्टडी की है। तो बोले हाँ भाई ये चीज अच्छी है, जल के तरह से इसमें चंदन में हर एक में ऐसी ऐसी बात आई ना, तो दो तरह की होगी ना भाव पूजन। अब फिर आई भाई भावों भावों में, तो अब जब हमने जब बालबोध पाठमालाएं लिखी आज से चालीस साल पैंतालीस साल पहले, तब ये सारी व्यायाम हम कर चुके थे राजेंद्र बाबू। है? है? तो हमने वो द्रव्य पूजा, भाव पूजा, दो प्रकार की द्रव्य पूजा, तो एक तो द्रव्य जो, जो कहते हैं, और फिर ये भी द्रव्य ही तो पूजा है जो मुंह से बोल रहे, ये मुंह से बोल रहे कौन सी पूजा है? भाव पूजा के द्रव्य पूजा। और ये भाव पूजा वाले जन मनोमनि मोदन धारिया, वे मुंह से बोलते थे ना, तो वो भाव हुई के द्रव्य पूजा हुई। बताओ कौन इतनी कौन इतना सोचता है, किसने सोचा होगा विलास भाई हैं? ये तो, ये ये तो पुद्गल की रचना है ना शब्द। तो ये जो स्तुति अपन बोलते हैं ये भी पुद्गल की रचना है, इसलिए ये भी द्रव्य पूजा है। भाव पूजा कहाँ रही तुम्हारी, जैसे तो बताए ना, ये जो, जो पुद्गल की रचना वो द्रव्य पूजा, और आत्मा के भावों की बात हो भाव पूजा।
है? क्यों भाई साहब? तो ये भाषा बोलना, भाषा बदलना भी द्रव्य है। तो मन में सोचना है, क्या करें हमारे, बोल ही नहीं सकते, क्या करें, बोल ही नहीं सकते कि सोचना, ये भी मन भी पुद्गल का बना है। अब एक खतरनाक बात बोलता हूं जिसके लिए मैं तत्वासूत्र की टीका लिख रहा हूं कि वो जो मन तो पुद्गल का बना ही है शांति जी, लेकिन जो आप सोच रहे बस सोच भी पुद्गल की बनी है। राजेंद्र बाबू कैसे बनी है? क्योंकि वो मन पर ज्ञान का विषय है, और मन पर ज्ञान रूपेस्व बधे और तदनंत भागे मना परे। अभी अभी लोगों को ख्याल नहीं है, हमारे बड़े बड़े पंडितों को ख्याल नहीं थी। मुझे तो जब मैं दस बारह वर्ष की उम्र में पढ़ता था मुरैना विद्यालय में, जब गुरुदेव का नाम भी नहीं सुना था, और सुना था तो बिल्कुल विरोधी ग्रुप में थे, मक्खनलाल जी के साथ थे, उनके चेले थे, तब हमारी समझ में ये बात आ गई थी। और आज अच्छे अच्छों की समझ में नहीं आती, कभी भी अभी नहीं मानते हमारे हमारे विद्यार्थी नहीं मानते,
वीतराग ज्ञान भाव एक में दादा द्रव्य व्यवहार द्रव्य देव पूजा व्यवहार भाव देव।
लेकिन ना सब लिखा वो भी पुद्गल का बना है। यदि नहीं होता तो चिंतमन का निषेध क्यों किया जाता ध्यान में? आत्मचिंतमन ध्यान नहीं है, आत्म ध्यान नहीं है, है ना? कहाँ कहाँ है निषेध अब? माँ चिट्ठई माँ जंपई माँ चिंतई, है ना? क्या लिखा द्रव्य संग्रह में कि माँ चिट्ठई, कोई चेष्टा मत करो, मन शारीरिक चेष्टा, और माँ जपई माने कुछ बोलो मत, और माँ चिंतई और सोचो मत। है? बोलो नहीं सोचो नहीं। ये मैंने इसका पद्यानुवाद किया है, द्रव्य संग्रह का पद्यानुवाद भी मैंने किया है। ध्यान तो उसे कहते हैं जिसमें क्लियर शब्दों में लिखा कि माँ चिट्ठई माँ जंपई माँ चिंतई, ऐसा सोचो ऐसा सोचो ऐसा सोचो। तो सोच सोच के ध्यान होता है क्या? सोचना बंद करो भले आदमी। अब हमने उसे सोचने को भाव में ले लिया है, ख्याल में है ना? तो ऐसा स्वभाव कि कहाँ कहाँ तक जाकर के वो जो चैतन्य का विकार है, अभय कुमार जी, सारत्र मोहिनी का विकार है, वो भाव है, उसको भाव में ले जाएंगे हम। ये सब द्रव्य में जाता है।
दा, दादा ने जो द्रव्य पूजन वो लिखी ना, कौन सी किताब, द्रव्य पूजन रहस्य, उसमें ये सब द्रव्य पूजन क्या क्या है ये सब दिया है।
पूजन रहे।
अकेले एक, एक गोला यहाँ से वहाँ चढ़ाना उसका नाम ही द्रव्य पूजन नहीं है, वो तो बहुत स्थूल है, उसमें तो तेरा है ही क्या। और अब तो हम इतने वीतरागी हो गए हैं, मंदिर में जाएंगे, मंदिर के जल से नहाएंगे, मंदिर का धोती दुपट्टा पहनेंगे, मंदिर में रखी द्रव्य उठाएंगे, मंदिर के नौकर से उस द्रव्य को धुलाएंगे पुजारी से।
सही है।
अब उसमें तेरे बाप का क्या है,
मैंने पूजा की, मैंने पूजा।
हैं? और फिर वहाँ इस थाली का इस्तेमाल इस थाली में रखेगी, फिर बेचारा वो मंदिर का कर्मचारी उठाएगा, फिर सफाई करेगा। यदि होगी तो उनकी होगी, तेरी क्या है इसमें? कहना नहीं साहब, मैं हर महीना पाँच रुपए की रसीद कटा लेता हूँ पूजन फंड में। अरे पाँच रुपए की तीन बादामें आती हैं, तुम दिन में छह बादामें चढ़ाता है,
सही
हैं? हैं? क्या कैसी द्रव्य पूजन, काय की द्रव्य पूजन? तेरा द्रव्य तो उसमें खर्च हुआ ही नहीं।
सही
<laughs> हैं? हम तो बहुत सुकुमार हैं, सारे सब सामने सारी सुविधाएं जुटा ली। अरे हम तो उन दिन बेदिन भी देखे हैं कि हम अपने घर से नहाकर घर का धोता दुपट्टा पहन के घर से द्रव्य ले जा करके ले जाते थे और मंदिर में जल से उस द्रव्य को धोते थे और फिर उस द्रव्य से भगवान की पूजा करते थे और भगवान के मंदिर में पूजन की थाली भी खुद मांजते थे और मंदिर में रखे जाते हैं। मंदिर की झाड़ू भी माली को नहीं लगाने देते, वेदी की तो खुद लगाते ही थे, भगवान की झाड़ू लगाना तो कैसे कह सकते हैं, मतलब प्रक्षाल करते ही थे, फिर वेदी की झाड़ू लगाते थे और मंदिर की भी लगाते थे अपने सात साल और आठ साल की उम्र में। हमारे गांव में नंबर बंधे थे कि किस दिन कौन किस घर की महिलाएं मंदिर के बर्तन मांजेंगी, तो हमारा नंबर आता था गुरुवार को। हैं? हाँ, वो सब सब काम के लिए वो बारी बारी से मान लिया था। उतना शुद्ध तेरा पंथ मानने वाले हैं हम तो। टोडरमल जी के आगे गुमानी पंथ वाले हैं, गुमान राम गुनी गुमानी राम के
सही।
हैं। हाँ, कहाँ हैं भैया? अब यहाँ तक आ गए ना यात्रा प्रतिक्रमण में। पंचास्तिकाय की, चलो पेज नंबर बदल गया ना, एक सौ बानवे। स्वामी जी का तो हो गया, अपन नीचे पढ़े। तो उक्त संपूर्ण कथन का आशय यह है कि आत्मार्थी को न ना तो समस्त क्रियाकांड को छोड़कर प्रमादी ही हो जाना चाहिए और न क्रियाकांड में ही उलझकर रह जाना चाहिए। यदि अपराध हुआ है तो प्रतिक्रमणादि क्रिया व तत्संबंधी स्वभाव को अमृत कुंभ जानकर उस अपराध का परिमार्जन करना चाहिए।
किंतु शुभ क्रियाओं और शुभ विकल्पों में ही उलझे रहकर इस बहुमूल्य मानव जीवन को यूं ही नहीं गंवा देना चाहिए।
नहीं गमा
उसमें कुछ और करना है। हमें ये मनुष्य भव कुछ और करने के लिए मिला है, पुण्य कमाने के लिए मिला है। सबसे बड़ा पुण्य क्या है बोलो? कि करोड़पति घर में पैदा हो जाना। ये सारी बढ़िया क्या चा, चांदी की चम्मच में, क्या बोलते तुम्हारी अंग्रेजी में, सिल्वर स्पून।
Born with silver spoon, born.
हाँ, more born with silver spoon. अरे चक्रवर्ती भरत के नौ सौ से ज्यादा बेटे कौन थे मालूम?
भले ही
ये लटें लटें थीं और वही भरत चक्रवर्ती के हाथी के पैर के नीचे आके मर गई थीं। वे लटें भरत चक्रवर्ती के बेटे हुए थे। भरत चक्रवर्ती चक्रवर्ती के बेटे, बेटे का पैदा होने का पुण्य तो उनने लटों ने कमा लिया था।
जी
क्यों?
बराबर
तो ऐसा पुण्य कमाने के लिए तुमने मनुष्य भव लिया है। क्यों? भरत चक्रवर्ती के यहाँ पैदा होने का नहीं अकेला, ऋषभदेव के समोसरण में बचपन में ही उपस्थित होने का पुण्य भी उसी पर्याय में कमाया था।
बैठेगा।
क्यों? और दीक्षा लेने का भाव वो वर्तमान पर्याय में किया था, समझ लो। तो हमारा ये मनुष्य भव गुरुदेव की भाषा में कहें तो भव का अभाव करने के लिए है, भव बढ़ाने के लिए नहीं। भूमिकानुसार यथायोग प्रतिक्रमण आदि तो होंगे ही, उनका निषेध नहीं हो, वो तो भूमिकानुसार होते रहेंगे, मना कौन कर रहा है। तो भी उनमें उपादेय बुद्धि नहीं होना चाहिए, क्योंकि उपादेय तो एकमात्र वह शुद्धोपयोग रूप अप्रतिक्रमण ही है, क्यों जिसे निश्चय प्रतिक्रमण भी कहते हैं। विगत गाथाओं में प्रतिक्रमणादि को विषकुंभ और अप्रतिक्रमणादि को अमृत कुंभ कहा है। उक्त कथन का मर्म न समझ पाने के कारण कोई व्यक्ति प्रतिक्रमणादि को छोड़कर प्रमादी न हो जाए, इस भावना से आगामी कलश में सावधान करते हुए आचार्य अमृतचंद्र लिखते हैं। कल करेंगे इसकी बात।